अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सेवरन इंपॉर्टेंट फ्रेश अपडेट्स आपके साथ शेयर करनी है international students and skill migrants के हवाले से। सबसे पहले स्टेट्स के प्रीमियर्स की अपडेट आई है, उन्होंने क्लियर अनाउंस किया है कि हम अपने जो स्टेट बॉर्डर्स है उसको भी क्लोज नहीं करेंगे, रिस्ट्रिक्शंस भी नहीं लगाएंगे, उसके बाद लॉकडाउन्स भी नहीं लगाएंगे, हर चीज़ बैक टू नॉर्मल है। ओमिक्रॉन के बारे में भी उन्होंने अपडेट दी है, वो आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद Australia travel डिक्लेरेशन फॉर्म के बारे में मैंने अपने चैनल पर वीडियो भी दी है, लेकिन बहुत से स्टूडेंट्स ने मुझे टेक्स्ट किया था कि हमें भाई बता देना इसके बारे में, तो आपके साथ शॉर्ट अपडेट शेयर करूँगा उसकी। और उसके बाद वैक्सीनेशन की भी इंपॉर्टेंट अपडेट आई है, दो तीन और अपडेट्स हैं, सो वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon. उसके बाद ऑल का ऑप्शन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरे आने वाले जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट सबसे पहले वैक्सीनेशन के अपडेट आपके साथ शेयर करें। यहाँ पर देखें 90% एज 16 प्लस वैक्सीनेट हो चुके हैं, 39.6 मिलियन तक टोटल डोसेस कंप्लीट हो चुकी हैं और वीकली इनका था 9860 अभी तक केसेस है जो कि हॉस्पिटलाइजेशन है। लेकिन जो ओमिक्रॉन है उसका अभी तक कोई भी इस तरह डेंजरस केस नहीं है, कोई भी डेथ नहीं हुआ Australia में भी और बाकी कंट्रीज़ में भी सेम इसी तरह ही है। जिस तरीके से WHO ने क्लियर अनाउंस किया था कि डेंजरस नहीं है, मिल्डर इसको करार दिया गया था और उसके बाद बाकी क्लियर अनाउंस किया था कि उस तरीके से किसी को भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी इनके जितने भी WHO के डॉक्टर्स हैं सब ने क्लियर अनाउंस किया था 38 कंट्रीज़ जिसमें ये ओमिक्रॉन था कि सबको क्लियर बता दिया कि इसमें कोई भी पैनिक होने की आप लोग को ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ क्लियर है, अपने जो रिस्ट्रिक्शंस है उसको हटा दें और ट्रैवल जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको फॉलो करें। तो इस वजह से Australia ने भी क्लियर यही बताया था, इस वजह से पॉज किया हुआ है। तो हम उम्मीद रखेंगे कि टेन दिसंबर को ये अच्छी न्यूज़ देंगे International Students और स्किल इमिग्रेंट्स के लिए। अभी तक जैसी आपके सामने है कि हर चीज़ नॉर्मल है Australia में। उसके बाद साउथ Australia की अपडेट है, international arrivals into South Australia have had to quarantine for 14 days. तो यहाँ पर जिस तरीके से मैंने आपके साथ शेयर भी किया था कि हर स्टेट एंड टेरिटरी के अपने अपने रूल्स होंगे जिसको फॉलो करने पड़ेंगे। और उसके बाद साउथ Australia ने अपना रूल यहाँ पर अनाउंस किया कि 14 डेज़ का होटल क्वारंटीन इन्होंने बताया है ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से जो लास्ट वीकेंड से स्टार्ट हुआ था। उसके बाद चीफ हेल्थ ऑफिसर ने भी यहाँ पर कुछ अपडेट दिए कि international एक फ़्लाइट थी जिसमें कुछ केस थे तो उसको जब हल करके तो वापस साउथ Australia भेज दिया गया था। उसके बाद एंड पे देखें inter state arrivals will still have to have a COVID nineteen test seventy four hours before entering South Australia. तो यहाँ पर देखिए इन्होंने क्लियर इस तरह अनाउंस किया है, ये नहीं कहा कि लॉकडाउन को लगा देंगे, रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे, हर चीज़ क्लोज कर देंगे। अब ये सिर्फ जा रहे हैं आगे फर्दर टेस्टिंग की तरफ, रिक्वायरमेंट्स की तरफ जा रहे हैं। जिस तरीके से WHO ने अनाउंस किया था कि हर कंट्री को अब चाहिए कि वो ट्रैवल रिक्वायरमेंट्स को फॉलो करें, ट्रैवल रिक्वायरमेंट्स के ज़रिए ही लोगों को वापस अपनी कंट्री के अंदर लाएँ। उसके बाद Australia travel डिक्लेरेशन फॉर्म के बारे में आपको बता दूं, फर्स्ट ऑप्शन देख सकते हैं Australia travel declaration online easy application, इसको आप लोगों ने क्लिक कर लेना है। उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन लिखा हुआ है, इसको आप लोगों ने क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने क्लियर जो ट्रैवल डिक्लेरेशन फॉर्म है, बहुत से जो स्टूडेंट पूछ रहे थे, आपके सामने फुल पेज ओपन हो जाएगा। तो उसमें आप लोगों से जो जो इन्फॉर्मेशन ये मांगेगी वो सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों ने उसमें अपडेट करनी है। तो यहाँ पर देखिए श्योर नेम, गिवन नेम, उसके बाद date of birth, country of birth, तो बाकी सारी जो डिटेल है, male female, country of citizenship, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। सिंपल मेथड है, ये सब आप लोगों ने फॉलो करना है तो आपका ट्रैवल डिक्लेरेशन फॉर्म फिल हो जाएगा।
उसके बाद विक्टोरिया के प्रीमियर की अपडेट है, यहाँ पर आप लोग देखें no Omicron zero for Victoria as state remains in border lock step with NSW। तो यहाँ पर इन्होंने क्लियर अनाउंस किया था, कल मीडिया पे इनकी एक शॉर्ट मीटिंग हुई थी जहाँ पर इन्होंने बताया था कि हम अपने जो बॉर्डर्स हैं उसको भी क्लोज नहीं करेंगे, सारे अपने बैक टू नॉर्मल होंगी चीज़ें और उसके बाद बाकी रिस्ट्रिक्शंस भी नहीं लगाएंगे। सारे अपने क्रिसमस के बारे में इन्होंने बताया था कि हर चीज़ फ्रीली ओपन होगी। तो यहाँ पर लोग इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो टेन दिसंबर को जो मीटिंग होगी वो कोई अच्छी मीटिंग होगी, फेडरल गवर्नमेंट और प्राइम मिनिस्टर अच्छा ही डिसाइड करेंगे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और स्किल मिग्रेंट्स के हवाले से। सेरेन आज की वीडियो यहाँ तक थी। बस एंड पर मैं इतना ही बताऊंगा कि डब्ल्यू एच ओ ने जब अनाउंस कर दिया कि कोई भी डेंजरस नहीं है, कुछ भी नहीं है, और उस तरीके से उनके डॉक्टर्स ने भी यहाँ पर बता दिया, हर जगह पे यही अपडेट है कि ये जो वायरस है इसमें कोई डेंजरस पैनिक होने की ज़रूरत नहीं, अभी तक कोई भी डेथ्स नहीं। तो हम उम्मीद रखेंगे कि अच्छी ही कोई अपडेट हम सब इंटरनेशनल स्टूडेंट और स्किल मिग्रेंट्स के लिए आएगी। सो आज की वीडियो यहाँ तक थी। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon. उसके बाद ऑल का ऑप्शन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरे आने वाली जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thanks for watching.